Hello everyone, welcome to my another video. First of all आप सभी को हैप्पी महाशिवरात्रि। और आज का जो वीडियो है फ्रेंड्स, इसमें मैं बात करने वाली हूँ BHU BFA को लेके। चूँकि आप लोगों को बता दूँ कि 2021 में BHU BFA का entrance exam का जो पैटर्न है वो चेंज किया गया था। तो आज मैं डिस्कस करने वाली हूँ क्या 2022 में भी वही पैटर्न के हिसाब से exam होगा, मतलब 2021 में जिस तरीके से exam लिया गया था उसी तरीके से exam 2022 में लेगा, या फिर अब तक जो चलता आ रहा था 2020 तक उस तरीके से exam होगा। तो वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक ज़रूर देखें, क्योंकि वीडियो लंबा भी हो सकता है। और चैनल पर नए हैं गाइस तो प्लीज़ चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए। और साथ ही आप मुझे इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं, इंस्टा की आईडी मेरे हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड है। और साथ ही मैं एक और चीज़ आपसे शेयर करना चाहूँगी जो कि मेरे लिए तो खुशी की बात है। फाइनली जो मैं सोच रही थी बहुत टाइम से कि अपना ब्लॉगिंग चैनल स्टार्ट करने का, वो मैंने स्टार्ट कर दिया है। Komal Barnwal ब्लॉग के नाम से मैंने एक नया चैनल स्टार्ट किया है ब्लॉगिंग का। Komal Barnwal मेरा नाम है और इसी नाम से मैंने स्टार्ट किया। स्क्रीन पे आपको शो कर रहा है Komal Barnwal ब्लॉग। एक बार आप जाके ज़रूर देखिए, मेरे वीडियो के अबाउट सेक्शन में भी मेंशन है और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मेंशन है लिंक, तो एक बार जाके ज़रूर क्लिक करें और मेरा ब्लॉगिंग चैनल ज़रूर देखें। और साथ ही मुझे फीडबैक दें कि मुझे और क्या इम्प्रूव करना चाहिए अपने ब्लॉगिंग चैनल के लिए, क्योंकि मेरा भी स्टार्टिंग है, बहुत सारा ब्लॉगिंग मैंने देखा है, कभी किया नहीं है, तो वो चीज़ आप मेरी खामियां ज़रूर बताइएगा ताकि मैं उसे और इम्प्रूव कर पाऊँ और अच्छे से मैं ब्लॉगिंग कर पाऊँ। और साथ ही आपको इस ब्लॉगिंग चैनल पे सिर्फ ऐसा नहीं कि मेरी डेली लाइफ की चीज़ें मिलेगी, साथ ही आपको ये भी मिलेगा कि किस शॉप से मैं material परचेज़ करती हूँ, या फिर मेरी जो कॉलेज की जो लाइफ है, कॉलेज में किस तरीके से काम चलता है, थोड़ा वो सबको भी मैं दिखाने की कोशिश करूँगी। सेकेंड आपका घाट हो गया, वहाँ पे कैसे लोग ड्राइंग करते हैं, लाइफ स्केच कैसे करते हैं, तो वो सारी चीज़ों को मैं पूरी तरह कवर अप करने की पूरी कोशिश करूँगी। हर तरह की वीडियोस आपको मिलेगी इस चैनल पे, आ, Komal Barnwal ब्लॉग के चैनल पे। तो एक बार आप जाके चैनल विजिट ज़रूर करें और अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी ज़रूर करें और अपना फीडबैक ज़रूर दें। तो चलिए अब बात करते हैं BHU BFA entrance exam 2022 के बारे में। तो यहाँ पे अभी क्या है कि पहले ये बता दूँ कि 2020 तक कैसे exam होता था और 2021 में क्या पैटर्न चेंज किया गया है, पहले आप ये जानिए। तो सबसे पहले बता दूं कि 2020 तक exam कैसे होता था। तीन पेपर होते हैं, पहला आपका होता है थ्योरी और दूसरा होता है आपका practical. Practical में दो सब्जेक्ट होते हैं, एक स्टिल लाइफ और एक कंपोजिशन, जिसमें आपको मेमोरी ड्राइंग बनानी होती है, ठीक है। और इस तरीके से यही पैटर्न तक आपका 2020 तक entrance exam हो रहा था। और सबसे अच्छी बात है कि जो थ्योरी exam होगी वो पहले होगी और उसके बाद 20 टू 25 डेज बाद ही आपका practical exam होगा, ठीक है। इतने दिन का गैप दिया जाता है। और साथ ही क्वेश्चन मैं बता दूं कि जो थ्योरी पेपर हर साल होता था उसमें सिर्फ 150 मार्क्स के exam होते थे।
हर question three number each three number each marks के हर क्वेश्चन होते थे और एक नंबर जो है माइनस मार्किंग होती थी अगर आप कोई क्वेश्चन गलत करते हैं तो। और इस बार क्या चेंजेस हुए हैं 2022 में प्रैक्टिकल एग्जाम में? थ्योरी तो आपका वैसे ही होगा जैसे हमेशा से हो रहा है, लेकिन हाँ थ्योरी इस बार थोड़ा सा और घुमा के पूछा गया है, मतलब थोड़ा सा आपको और एफर्ट्स डाल के और अच्छे से मेहनत करने की ज़रूरत है। जीके को थोड़ा ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत है, current affairs को थोड़ा ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत है और जो भी आप अपना सिलेबस पढ़ रहे हैं उसको थोड़ा डीप पढ़ने की ज़रूरत है। चैप्टर्स वही रहेंगे, बस उसी चैप्टर को आप थोड़ा और डीप पढ़ें, तो ये है। और इस बार जो थ्योरी का जो क्वेश्चन मार्क्स होगा वो 200 नंबर का है टोटल। जैसे कि 2020 तक 150 का होता आ रहा था हर क्वेश्चन थ्री नंबर का। इस बार क्या होगा, 2021 में जो हुआ था हर क्वेश्चन फोर नंबर का था और टोटल मार्क्स था 200 और माइनस मार्किंग वन नंबर। तो ये चेंजेस किया गया, पहला मार्क्स में चेंजेस किया गया। अब बात आती है प्रैक्टिकल। तो प्रैक्टिकल में जो चेंजेस किए गए हैं कि 2021 में स्टिल लाइफ लिया ही नहीं गया है एग्जाम में। सबसे बड़ी बात, स्टिल लाइफ का एग्जाम हुआ ही नहीं है। हुआ है तो क्या, सिर्फ प्रैक्टिकल में कंपोजिशन का एग्जाम हुआ है, लेकिन कंपोजिशन में भी चेंजेस किए गए हैं। अब कंपोजिशन आप मेमोरी ड्राइंग के हिसाब से तो बनाओगे ही, लेकिन उसके साथ साथ आपको उस मेमोरी ड्राइंग में एक पर्सपेक्टिव ड्राइंग भी ऐड करनी होगी। ठीक है, आप मेमोरी ड्राइंग तो बना रहे हैं, लेकिन साथ साथ आप उसको पर्सपेक्टिव ड्राइंग में दिखाइए कि हम दूर से देख रहे हैं कोई चीज़ तो कैसी दिख रही है, या फिर हम बर्ड व्यू से देख रहे हैं नीचे का व्यू तो हमें वो कैसा दिख रहा है, क्लास के एक कोने में बैठे हैं तो क्लास का सामने का पोजीशन कैसा दिख रहा है। एक वीडियो है जिसे मैंने पर्सपेक्टिव ड्राइंग को लेके पूरे अच्छे समझाया है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक शेयर कर दूंगी, वो आप एक बार वीडियो जाके ज़रूर देख लें। वा, वाटर कलर के नाम से प्लेलिस्ट में आपको ईजिली मिल जाएगा। तो इस तरीके से हुआ है 2022 में एग्ज़ाम और टोटल मार्क्स जो थे प्रैक्टिकल के, सिर्फ कंपोजिशन के, वो 400 मार्क्स के थे। अब बात करते हैं कि ये जो एग्ज़ाम है, ये एग्ज़ाम 2021 में लिया गया है, लेकिन क्या 2022 में किस तरीके से एग्ज़ाम होंगे, क्या पुराने पैटर्न से होंगे या फिर नए तरीके के पैटर्न से होंगे? तो यहाँ पे मैं बता दूं कि ज़्यादा चांसेस, ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस है कि जो नए पैटर्न है, जो पैटर्न में चेंज लाया गया है, उसी के हिसाब से एग्ज़ाम हो। मतलब थ्योरी जो आपकी आएगी वो आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है। अब तक जो आप हर बार मेहनत कर रहे थे उससे थोड़ा ज़्यादा मेहनत करना है। जीके के क्वेश्चंस और current affairs के क्वेश्चंस और सिलेबस थोड़ा डीप आपको पढ़ना ही पढ़ना है। और यहाँ पे मैं बता दूं कि कंप्लीट सिलेबस में मैंने ऑलरेडी वीडियोस बना रखा है अपने यूट्यूब चैनल पे। अगर आप फ्री में पढ़ना चाहो, आप हर एक एक वीडियोस देखिए, अगर आप वहाँ से पूरा पढ़ लेते हो तो हंड्रेड परसेंट आपका क्वालिफाई हो जाता है। और भी एक्स्ट्रा थ्योरी पे मैं डीप क्वेश्चंस और साथ ही current अफेयर और जीके से रिलेटेड मैं वीडियोस और भी अपलोड करूँगी आने वाले टाइम पे, तो वो भी आप क्लासेस ज़रूर देखें।
तो ये तो हो गया कि थ्योरी, माइनस मार्किंग भी है वन नंबर की, हर क्वेश्चन चार मार्क्स का है और टोटल नंबर जो होगा वो टू हंड्रेड का होगा। अब बात आती है practical की, तो इस बार भी चांसेस है practical 2021 के तरह होने के। पर्सपेक्टिव ड्राइंग में ही, पर्सपेक्टिव वे में ही इस बार भी एग्ज़ाम आने के चांसेस ज़्यादा हैं। लेकिन मैं यहाँ पे एक और चीज़ सजेस्ट करना चाहूँगी कि मे बी अगर कुछ चेंज हो गया तो, तो आप बिल्कुल आप बिल्कुल ऐसा ना करें कि स्टिल लाइफ से पूरा फोकस ही हटा दें, ये सोच के कि अगर 2021 में स्टिल लाइफ पूछा नहीं गया है तो 2022 में भी नहीं पूछा जाएगा। भले आप इतनी ज़्यादा प्रैक्टिस ना करें लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत प्रैक्टिस जारी रखें, क्योंकि जब फॉर्म निकलेगा तो ही सारी चीज़ें क्लियर हो पाएगी कि हाँ इस बार स्टिल लाइफ exam होगा कि नहीं। practical exam तो वैसे ही होगा, पर्सपेक्टिव ड्राइंग मेमोरी में वे में आपको बनाना है, लेकिन स्टिल लाइफ ड्राइंग तभी पता चलेगा जब आप वो फॉर्म निकल के आएगा, फॉर्म में ही मेंशन होगा कि हाँ होना है कि नहीं होना है। तो मेरा बस यहाँ पे ये कहना है आप सबसे कि थ्योरी और पर्सपेक्टिव ड्राइंग पे पूरा पूरा फोकस कीजिए और स्टिल लाइफ पे थोड़ा कम फोकस कीजिए, लेकिन स्टिल लाइफ पे भी थोड़ा बहुत फोकस कीजिए। मान लीजिए बाई चांस की आ गया तो थ्योरी के बाद 25 डेज़ का वक्त मिलता है स्टिल लाइफ के लिए, तो उस डेज़ के दौरान आप अपने काम को थोड़ा और इम्प्रूव करके अच्छा exam दे पाओगे। और आप एकदम से अगर छोड़ देते हैं और मान लीजिए कि फिर से कोई चेंजेस हो जाते हैं, मान लीजिए कि पुराने तरीके से ही जिस तरीके से exam हो रहे थे वैसे हो जाते हैं, तो फिर दिक्कत हो सकती है। तो मान लीजिए कि पुराने तरीके से ही फिर से exam होगा तो फिर और आपके हाथ के मान लीजिए कि पहले तरीके से ही फिर exam होगा तो फिर आपको दिक्कत हो सकती है, क्योंकि आप पूरी तरह प्रैक्टिस छोड़ दोगे अगर आप काम नहीं कर रहे हो तो। और थोड़ा बहुत भी आपके हाथ में प्रैक्टिस होगी तो उस दौरान जो टाइम मिलेगा उसमें आप कवर अप कर सकते हैं। तो मेरा यहाँ पे ये कहना है कि पहला तो आपको पहले से ज़्यादा थ्योरी पे ध्यान देना है, perspective drawing drawing perspective way में आप ज़्यादा से ज़्यादा कंपोजिशन की प्रैक्टिस करें। और कुछ पर्सपेक्टिव ड्राइंग मैंने अपने चैनल पे अपलोड भी कर रखा है वाटर कलर painting के नाम से, अगर आप प्लेलिस्ट चेक करेंगे तो आपको ईजिली मिल जाएगा। तो आप वो सारे वीडियोस देखिए और अपना जो स्किल है वो उसको डेवलप कीजिए। ज़्यादातर कोशिश कीजिए कि पर्सपेक्टिव ड्राइंग में ही आप काम करें, ड्राइंग करें। और सेकेंड चीज़ रहा स्टिल लाइफ, तो स्टिल लाइफ को पूरी तरह आपको नहीं छोड़ना है, थोड़ा बहुत भी फोकस करना है पर करना है। तो चलिए, आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइएगा वीडियो कैसा लगा। अच्छा लगा तो please like comment and share जरूर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं गाइस तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। नमस्ते and thank you for watching.